Hello parents, welcome my channel parents help. My dear parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। डियर पेरेंट्स, आज के इस Video में हम बात करेंगे कि मेरे पास जब भी मैं फ्री होती हूँ तो मैं बहुत सारे कमेंट्स के रिप्लाई करती हूँ, जितना पॉसिबल मेरे से हो पड़ता है, बट सभी की नहीं कर पाती, जिसमें कि बहुत कॉमन कमेंट होते हैं, जैसे कि बच्चे के पॉटी के बारे में, फीवर के बारे में, बहुत सारे कमेंट होते हैं, जिसमें कि एक बहुत कॉमन कमेंट आता है कि मैम मेरी जो बच्ची है वो अपनी नेक को होल्ड नहीं कर पाती है। आ, कुछ बच्चे एट मंथ के हो गए, नाइन मंथ के हो गए, वन ईयर के हो गए, लेकिन अभी तक उनकी जो नेक है वो होल्ड नहीं हो पाती है, मतलब वो साध नहीं पाते, उनकी नेक कभी इस साइड कभी इस साइड या हिलती रहती है। जैसे कि बच्चा फोर फाइव मंथ का हो जाता है तो वो आराम से अपनी नेक होल्ड करना सीख जाता है, लेकिन कहीं कहीं बच्चे ऐसे होते हैं कि वो नेक होल्ड नहीं कर पाते हैं। बहुत सारे रीज़न होते हैं और हम पेरेंट्स क्या एफर्ट्स कर सकते हैं कि हमारा बच्चा अच्छे से अपनी नेक होल्ड करना सीख जाए। तो मेरे पास जिसमें से कि मैंने एक कमेंट निकाला था, जिन्होंने लिखा है कि मेरी बेटी फोर मंथ की है लेकिन नेक होल्ड नहीं कर पा रही है, बहुत परेशान हूँ। और आगे हमारे बच्चे में, मतलब उनके फैमिली में और उसी सेम एज का बच्चा है, इन्होंने इसमें मेंशन किया है सेम एज का बच्चा है फोर मंथ का, वो नेक होल्ड कर लेता है। ये और एक प्रॉब्लम है पेरेंट्स को, वो अपने बच्चे को दूसरे बच्चे से कंपेयर करने लग जाती हैं, पेरेंट्स भी करने लग जाते हैं, साथ ही साथ हमारी फैमिली में जो भी अदर फैमिली मेम्बर्स होते हैं, जैसे हमारे इन लॉज हैं या जो भी हैं, वो भी करते हैं, अरे हमारा बच्चा, आप तेरा बच्चा तो अभी नेक होल्ड करना नहीं सीखा, फलाने का बच्चा तो आराम से गर्दन को संभाल लेता है, अरे वो तो खाने भी लग गया, अरे वो तो चलने भी लग गया। सो मैनी क्वेश्चंस, इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस हमें बीइंग अ पेरेंट टॉलरेट करने पड़ते हैं और हम बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं अपने बच्चे को लेके, ऐसा क्यों नहीं कर पा रहा, और कहीं ना कहीं हम इरिटेट होते रहते हैं। लेकिन देखिए, आप इस बात को पहले तो समझ लीजिए कि हर बच्चा डिफरेंट होता है, हर बच्चे की बॉडी डिफरेंट होती है। कुछ बच्चे टाइम टू टाइम अपने सारे माइलस्टोन कंप्लीट कर लेते हैं, कुछ बच्चे थोड़े लेट हो जाते हैं, ठीक है, और कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा लेट हो जाते हैं। तो उनके लिए आप स्पेशलिस्ट से सजेशन ले सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं। आज के टाइम में सारी चीज़ पॉसिबल है, ठीक है, तो परेशान मत होइए पहली बात तो। अब बात आती है नेक होल्ड करने के लिए, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं। सबसे पहले आपको लग रहा है, देखिए चार महीने का बच्चा है तो अभी मेरे ख्याल से उसका टाइम नहीं निकला, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, चार पाँच महीने बाद आप देखिए वो करने लग जाएगा, ठीक है। तो यहाँ परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि सात आठ महीने का हो गया है बच्चा लेकिन फिर भी नेक होल्ड नहीं कर पा रहा, तो सबसे पहले आप देखिए, हम जो मदर होते हैं हम क्या करते हैं कि हम अपने बच्चे को गोदी में ले लेंगे इस तरीके से और एक हाथ से काम करते रहते हैं, और बच्चे की जो गर्दन है कभी इस साइड कभी इस साइड इस तरीके से लटकी हुई रहती है। तो जिस साइड बच्चे की गर्दन बहुत ज़्यादा लटकी हुई रहती है, बच्चा वहीं अपनी कंफर्टेबल जो जोन है वो ढूंढ लेता है और फिर वो जिस साइड में ज़्यादा कंफर्ट है उसी साइड में अपनी गर्दन को रखता है। या फिर ये मान लीजिए कि हमारी गलती की वजह से एक ही साइड में बच्चा गर्दन रखना स्टार्ट कर देता है। तो ऐसा कर रहा है तो बच्चे को अच्छे से होल्ड करिए जब तक आपका बच्चा नेक होल्ड नहीं कर रहा। सपोज़ मेरे पास ये डॉल है, एक बेबी है जो जिसके की गर्दन कभी आगे कभी पीछे कभी इस तरीके से हो रही है। तो जब भी आप अपने बच्चे को ले रही हैं तो एक हाथ हमारा ऐसे बच्चे के हर वक्त, आप भले ही कुछ भी काम कर रहे हो लेकिन आपका ये हाथ है ऐसे आपके बच्चे की गर्दन पे होना चाहिए, जिससे कि बच्चे की जो गर्दन है वो स्ट्रेट रहे, ठीक है। अगर आपने ऐसे पकड़ लिया बच्चा और आप काम करने लग रहे हैं तो बच्चा कभी इधर होगा कभी इधर होगा, और कभी-कभी बहुत बार ऐसा हो जाता है कि बच्चा पूरा इस तरीके से पूरा बैंड हो जाता है। बच्चे की गर्दन में झटका लग सकता है, बहुत सीवियर प्रॉब्लम हो सकती है। तो कभी भी बच्चे को यहाँ से नहीं पकड़ें, आपको यहाँ से पकड़ना है इस तरीके से, ठीक है। तो पहला स्टेप आपको ये करना है। दूसरा आपको क्या करना है, आपको अपने बच्चे को देना टमी टाइम। टमी टाइम बच्चे का फेवरेट एक एक्सरसाइज है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हर पेरेंट को अपने बच्चे को टमी टाइम देना चाहिए। आप आराम से थ्री मंथ के बाद अपने बच्चे को टमी टाइम दे सकती हैं। उसमें आप क्या करोगे कि एक सॉफ्ट सा पिलो लीजिए। ध्यान रखिए टमी टाइम जब स्टार्ट करा रहे हो, आपका बच्चा छोटा है तो जब भी आप करा रहे हो हमेशा अपने बच्चे के सामने रहें, ठीक है, क्योंकि वो भी नेक होल्ड करना सीख रहा है, उसे नेक होल्ड करना आई नहीं, सीख रहा है। तो कभी-कभी बच्चा क्या करता है कि पूरा अपना जो गर्दन है वो तकिए में ऐसे रख लेता है, वो उठा नहीं पाता और उसकी सांस रुक जाती है। ये नहीं करना, बहुत सॉफ्ट सा आपको पिलो लेना है जिससे कि बच्चे का जो फेस है वो आगे की तरफ रहे। इस एरिया में बच्चे का पिलो लगा दीजिए आप, और आगे छोटे-छोटे टॉयज़ रख दीजिए जिससे कि बच्चे का फोकस उन टॉयज़ पर हो, ठीक है। और थोड़े-थोड़े टाइम के लिए आप टमी टाइम दीजिए, पेट के बल लिटाइए, बच्चा उन टॉयज़ में एंगेज होगा, थोड़ा सी अपने गर्दन को इधर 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 करेगा लेकिन वो उसे बैलेंस करना आ जाएगी। आप रेगुलर दीजिए, दिन में दो या तीन बार आप अपने बच्चे को टमी टाइम ज़रूर दीजिए, ठीक है। इससे काफ़ी हद तक बच्चे नेक होल्ड करना सीख जाते हैं। बच्चे की और भी जो बॉडी पार्ट है वो स्ट्रॉन्ग होते हैं, हाथ हैं, पैर हैं, ये सारी चीज़ें स्ट्रॉन्ग होती है। साथ ही साथ अगर बच्चे को गैस की प्रॉब्लम है वो भी इससे ठीक हो जाती है। तो टमी टाइम बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बच्चे के लिए। इसके बाद और क्या कर सकते हैं, बच्चे की मसाज। आप बैक साइड से उसकी गर्दन की साइड से नीचे तक अच्छे से मसाज करें बच्चे की। यहाँ पर आप हल्के हल्के मसाज करिए, पीछे मसाज करिए, यहाँ मसाज करिए। आप बहुत सॉफ्ट हैंड से अपने बच्चे की मसाज कर सकते हैं, ठीक है। ये करिए, ये आप डेली करिए। आप देखिए आपका बच्चा सात आठ महीने से पहले ही बहुत अच्छे से नेक होल्ड करना सीख जाएगा। चार से पाँच महीने का बच्चा आराम से नेक होल्ड कर लेता है, लेकिन अभी भी नहीं कर पा रहा तो जो ये स्टेप्स मैंने आपको बताए हैं उससे बच्चा कर लेगा।
अगर आपको लग रहा है आपका बच्चा सात आठ महीना क्रॉस कर गया है फिर भी आपका बच्चा नेक होल्ड नहीं कर पा रहा, तो ऑनलाइन आपको नेक ब्रेसेस मिल जाएंगे जो कि बच्चे के आप लगा दीजिए, जिससे कि बच्चे की जो गर्दन है वो स्ट्रेट रहती है और नेक होल्ड करने में हेल्प करती है। आप ऑनलाइन अमेज़न जो भी जहाँ से मिल जाते हैं वहाँ से आप इसको अरेंज कर सकती हैं। आप अच्छे किसी डॉक्टर से मिल सकती हैं, जो भी इन सब चीज़ों के स्पेशलिस्ट होते हैं उनसे आप मिल सकते हैं, वो भी आपको काफ़ी सजेशन देंगे। थेरेपी होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो आप डॉक्टर से भी मिल सकती हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने बच्चे की नेक होल्ड करना सिखा सकते हैं। परेशान मत होइए, दूसरे का बच्चा नेक होल्ड करना सीख गया, इट्स ओके, आपका भी सीख जाएगा, लेकिन आपको यहाँ परेशान नहीं होना है, काम रहना है, सॉल्यूशन ढूंढिए, चीज़ें देखिए, डॉक्टर से विजिट करिए, खुद से एफर्ट करिए, डेफिनेटली आपका बच्चा वो माइलस्टोन जरूर कंप्लीट करेगा। तो I hope my dear mommies, my dear parents, आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके लिए लेकर आती रहूँगी। Thank you so much.